हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मर्ज स्टडी पॉइंट में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत के राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो दोस्तों, देखते हैं क्वेश्चनों को। क्वेश्चन नंबर एक, राष्ट्रपति का पद संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद तिरपन, अनुच्छेद इकसठ, अनुच्छेद बहत्तर, अनुच्छेद बावन। तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद बावन। इसके अलावा दोस्तों, अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति के क्षमादान शक्तियों के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति पद के लिए कोई व्यक्ति कितनी बार निर्वाचित किया जा सकता है? दो बार, तीन बार, पाँच बार, निश्चित नहीं। तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा निश्चित नहीं, ऑप्शन फोर्थ। क्योंकि दोस्तों, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि राष्ट्रपति पद के लिए केवल एक बार या दो बार कोई व्यक्ति निर्वाचित हो सकता है। इसके लिए अधिकतम बार कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? Jawaharlal Nehru, doctor Sarvepalli Radhakrishnan, doctor Rajendra Prasad, doctor Zakir Hussain. तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों, ये दो बार भारत के राष्ट्रपति रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल, प्रधानमंत्री। तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जी ही कार्यपालिका के अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए पैंतीस वर्ष, पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष, चालीस वर्ष। तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा पैंतीस वर्ष। इसके अलावा दोस्तों, उपराष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम आयु होती है वो भी पैंतीस वर्ष ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति कितने वर्षों के लिए निर्वाचित होते हैं? पाँच वर्ष, छः वर्ष, सात वर्ष, आठ वर्ष। तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा पाँच वर्ष। ये पाँच वर्ष के लिए निर्वाचित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? प्रधानमंत्री, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल, लोकसभा स्पीकर। तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। जो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होते हैं वही राष्ट्रपति जी को उनके पद की शपथ दिलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति किसे अपना त्यागपत्र सौंपते हैं? प्रधानमंत्री, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा स्पीकर, उपराष्ट्रपति। तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा उपराष्ट्रपति। दोस्तों, त्यागपत्र उपराष्ट्रपति जी को सौंपते हैं, लेकिन जब राष्ट्रपति को शपथ दिलाई जाती है तो वो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा दिलाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? बारह सदस्य, चौदह सदस्य, दो सदस्य, तेरह सदस्य। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दो सदस्य। दोस्तों लोकसभा की बात करेंगे तो दो सदस्यों को नामित किया जाता है। अगर हम राज्यसभा की बात करेंगे तो दोस्तों बारह सदस्यों को नामित किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है? संसद का, लोकसभा का, राज्यसभा का, मंत्री परिषद का। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा संसद का। दोस्तों लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति इन तीनों को मिलाकर संसद का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है? अनुच्छेद 123, अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद बहत्तर या फिर अनुच्छेद 143। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 123। अनुच्छेद 123 के द्वारा राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए कम से कम कितने प्रस्तावक तथा अनुमोदक होने चाहिए? दस दस, बीस बीस, पचास पचास, सौ सौ। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पचास पचास। राष्ट्रपति पद के लिए जो उम्मीदवार होता है उसके लिए कम से कम पचास प्रस्तावक तथा पचास अनुमोदकों का होना आवश्यक है। दोस्तों अगर हम उपराष्ट्रपति जी के चुनाव की बात करेंगे तो उसके लिए उम्मीदवार को बीस अनुमोदक और बीस प्रस्तावकों का होना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा तथा राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन किसके द्वारा आहूत किया जाता है? राष्ट्रपति जी के द्वारा, उपराष्ट्रपति जी के द्वारा, लोकसभा स्पीकर के द्वारा या फिर प्रधानमंत्री जी के द्वारा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति जी के द्वारा। दोस्तों जब किसी बिल पर सहमति नहीं होती है तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति जी के द्वारा संयुक्त अधिवेशन को आहूत किया जाता है। दोस्तों इस संयुक्त अधिवेशन की जो अध्यक्षता है वो लोकसभा स्पीकर के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति दोनों सदनों द्वारा पारित किसी विधेयक पर अपनी स्वीकृति रोक सकता है। अनुच्छेद बहत्तर के द्वारा, अनुच्छेद 111 के द्वारा, अनुच्छेद इकसठ के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 111 के द्वारा। अनुच्छेद 111 के द्वारा राष्ट्रपति कोई बिल जो कि दोनों सदनों से पारित होकर उनके पास आया है उस पर अपनी स्वीकृति को रोक सकते हैं, अर्थात अस्वीकार कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति कौन से अनुच्छेद में बताई गई है? अनुच्छेद बहत्तर में, अनुच्छेद 111 में, अनुच्छेद इकसठ में, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसके बारे में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। अनुच्छेद बहत्तर में क्षमादान शक्ति के बारे में बताया गया है। तो दोस्तों ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के चुनाव में उत्पन्न विवाद का निपटारा कौन करता है? हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, संसद, निर्वाचन आयोग। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट। राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित जो भी विवाद होते हैं उनका निपटारा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए अथवा हटाए जाने पर रिक्त पद को कितने समय में भरना होगा? छः महीने में, तीन महीने में, बारह महीने में या फिर दो महीने में? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों छः महीने में। छः महीने के अंदर अंदर राष्ट्रपति के पद को भरना होगा। ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद में बताया गया है? अनुच्छेद इकसठ, अनुच्छेद बहत्तर, अनुच्छेद एक सौ तेईस, अनुच्छेद एक सौ ग्यारह। तो दोस्तों इसका आंसर है अनुच्छेद इकसठ। अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया को बताया गया है। दोस्तों महाभियोग का जो कॉन्सेप्ट है वो अमेरिका से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्विरोध रूप से चुने गए भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? जाकिर हुसैन, नीलम संजीव रेड्डी, एपीजे अब्दुल कलाम, हिदायतुल्ला। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा नीलम संजीव रेड्डी। ये निर्विरोध रूप से चुने गए थे। दोस्तों ये 1977 में भारत के छठे राष्ट्रपति के रूप में चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे लंबी अवधि तक भारत के राष्ट्रपति कौन रहे हैं? राजेंद्र प्रसाद, जाकिर हुसैन, हिदायतुल्ला, नीलम संजीव रेड्डी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये सबसे लंबी अवधि तक भारत के राष्ट्रपति रहे थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन की अगर हम बात करें तो दोस्तों ये सबसे कम अवधि तक भारत के राष्ट्रपति रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्त आयोग का गठन कौन करता है? राष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, उपराष्ट्रपति, संसद। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जी ही वित्त आयोग का गठन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद, उपराष्ट्रपति। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के द्वारा ही महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है। दोस्तों महान्यायवादी जो होता है वो भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होता है। और दोस्तों वर्तमान में जो महान्यायवादी हैं भारत सरकार के वो के के वेणुगोपाल हैं। तो दोस्तों ये थे राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।